नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने मनपसंद YouTube channel agriculture expert में। मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आज की इस वीडियो में पशुपालक किसान भाइयों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी। जैसा कि आप पिछले कुछ दिनों से देख रहे हो, सर्दी का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। ऐसे में किसान भाई दुधारू पशुओं का जो दूध सुबह पाँच से छः बजे के दौरान निकालते हैं, उस दौरान ठंड का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा होता है। तो जितने भी छोटे कटड़ी या बछड़ी है, इसके अलावा जो दुधारू पशु है, उनको ठंड लगने का ज़्यादा खतरा रहता है। तो ऐसे में किसान भाई छोटे कटड़ी बछड़ी को ठंड से कैसे बचाएं, उसके लिए मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ। नॉर्मली आपको एक जूट का बैग लेना है, जो अपने बोरी होती है टाट की वाली। इसको लेकर के आपको इसको एक साइड खोल लेनी है, जैसे कि हमने इसको अलग अलग किया हुआ है। इस हिसाब से नीचे का एक साइड खोल लें। उसके बाद आपको करना ये है, इसका एक कोना, कोई भी एक कोना है, इसको ऐसे आपको काटना है। उसके बाद जैसे ही आप इसको काटेंगे तो पशु के गर्दन के अंदर ये फंस जाएगा और नीचे की तरफ ये जो हिस्सा है ये इसके ऊपर खुला रहेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसको दो कोनों से तिरछा काटा गया है। जो भाग काटा है ये इसके सिर के ऊपर आप रख सकते हैं, टोपी के रूप में काम है, इसको आप ले सकते हैं। लेकिन मैं अब आपको डाल के दिखाता हूँ किस प्रकार से पशु के ऊपर रहेगा और बार बार ये गिरेगा नहीं नीचे। और यदि आप चाहें तो अपनी सहूलियत के लिए इसके नीचे एक रस्सी बांध सकते हैं जो पशु के पेट के नीचे से आ जाएगी, जिससे ये बोरी बार बार नीचे नहीं गिरेगी और पशु के ऊपर लगातार लगी रहेगी जब तक आप चाहेंगे। तो ऐसे में पशु को ठंड लगने का जो खतरा है काफ़ी हद तक घट जाता है।
आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से ये पूरे शरीर को कवर कर लेता है। हालांकि ये कट्टा थोड़ा सा छोटा था और जो ये बछिया है इसका साइज़ थोड़ा बड़ा है, तो आप बड़ी बोरी लें और उसको बीच में से काट कर एक किसी भी कोने को तिरछा काटें जो कि गर्दन को अच्छे से कवर कर लेगा और उसके बाद ये बोरी बार बार नीचे नहीं गिरेगी। और सुरक्षा के तौर पर आप इसके नीचे एक रस्सी बांध सकते हैं जो पेट के नीचे से होती हुई दूसरी साइड को बांध देगी। इसे बोरी इसके ऊपर लगातार टिकी रहेगी और पशु ठंड से बचा रहेगा। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें। इसके अलावा दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि भविष्य में भी आपको किसानों से जुड़ी हर एक महत्वपूर्ण खबर सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you.